आपका मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ केर टिप्स पर आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा चना खाने के कारण रोज एक मुट्टी चने खाने से होते हैं ये कमाल के फायदे तो पहले मैं आपको बता दूँ चना खाने के कारण चाहें चना गुना हुआ हो या अंकुरत किया हो चना बहुती पॉस्टिक होता है चने में कार्वोहाइडरेट, प्रोटीन, नमी, चिकनाई, रेसे, कैलसियम, आयरन और बिटाइमिन होते हैं चना हमारे सरीर में प्रोटीन की आपूर्ती करता है इसलिए इसे प्रोटीन का राजा भी का जाता है आईए चने खाने के कुछ बिसेस फायदों के बारे में इस वीडियो में हम जानते हैं तो पहला फायदा है चना प्रोटीन से भरपूर होता है चने में प्रोटीन की भरपूर मात्रा होती है चने में लगवग बारे से पंदे ग्राम प्रोटीन होता है ये अनाज के मुकाबले कई गुना ज्यादा होता है ये अनाज के मुकाबले कई गुना ज्यादा होता है इससे सरीर चुस्त दुरुस्त बना रहता है चना खाने का दूसरा फैदा मेगनीज का बंडार होता है चने में खून के लगातर वहाब में कॉपर और मेगनीज जैसे माक्रो नूट्रिसंस का होना बहुत जरूरी है चना मेगनीज का बहुत अच्छा स्रोत है इसे खाने से सरीर का तापमान सही बना रहता है चना खाने का तीसरा कारण एनिमिया से बचाव करता है चना चना आयरन का एक बहुत अच्छा स्रोत है इसके नियमित सेवन से इसलिए एनिमिया के उच्छ स्जोकिम के दोरान मैलाओं गर्वती हों इस्तनपान कराले वाली मैलाएं हों या फिर मासिक धरमबाली हों बच्चों और लोहों को एक देनिक आहार में इससे सामिल करना चाहिए चना खाने का पांचमा कारण बजन गठाता है फाइवर से वरपूर होने की कारण ये बजन गठाने का एक प्रवावी प्राकर्तिक उपाय है ये ना किवल भूख को नियंतित कनने में मददगार होता है बल्गी लंबे समय तक आपको फूर्ती मैसूस करवाता है ये साकाहरि ये भी उचित बजन प्रवंदन में एक महतूर भूमी का निवाता है चना खाने का पांचमा कारण फास्फूरस और आइरन का स्रोत होता है चने में लगवग 28% फास्फूरस और आइरन होता है ये ना केवल रक्त गोसिकाओं का निर्मार करते हैं बल्कि हीमोगलोविन कारण कॉलिस्टॉल को घठाता है चना कॉलिस्टॉल को कम करने में भी आपकी मदद करता है ये आत में पित रस के साथ मिलकर खून में बढ़े हुए कॉलिस्टॉल के इस्तर को कम करने में मदद करता है चना खाने का साथमा कारण रक्त चाप पन्यंत्रन रखता है उच्छ रक्तिस्याप से ग्रस्त लोगों की रक्त वायकाओं में परिवतन कर चना रक्त तावत को प्रती संरहन होने से बचाता है चने पोटेशियम और मैगनिशियम की मौजूदगी के कारण एक काया में सही इलेक्ट्रोलेड परिवतन प्रगती में मदद करता है इस तरह से चने को जैने काहर में सामिल कर आपको स्वस्त जीवन जीने में मदद मिल सकती है चना खाने का आटमा कारण पाचन विकार से बचाता है चना पाचन और आंथ के स्वास्त को ठीक रख पाचन तंत्र संबंदी विकारों को दूर करने में मदद करता है चने में फीटो न्यूट्रिय चणा खाने का नोमा कारण महिलाओं में हार्मोन का स्सर बढ़ाता है चणा फीटो न्यूट्रियंट्स का बहुत अच्छा स्रोत है यह इस्तन कैंसर के खत्रे को कम करने में मदद करता है और एस्टोजन हार्मोन में खून के स्सर को बढ़ाकर विप्रीत ओस्टियो पोरोसिस से रच्चा करता है इसके अलावा चना मामारी और रजो निब्रती के बाद के लच्चणों के दोरान महलाओं में होने वाले मानसिक बदलाओं में रात परदान करता है तो ये थे चना खाने के गुण तो ये थे मुट्टी बच्चना खाने से होने वाले कमाल के फायदे दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर करना मत भूलिएगा सब्सक्राइब के बटन को दवाईए अपने फ्रेंड के साथ और अपने रिलेटिप्स के साथ इस वीडियो को सेर जरूर कीजिए विकॉस सेरिंग इस केरिंग एंड अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है उसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए अप्लोड के अपडेट्स आपको मिल सकें और इन्फोमेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिराऊंगा तब तक के लिए इस्टे हेल्दी, आलवेज बेहपी, एंड टेक केर अफ यूरसल्फ, थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो, वाई वाई